Hello everyone, welcome back to Shah Knowledge Bank YouTube channel. स्वागत है आपका एक बार फिर से Shah Knowledge Bank के यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो सेशन में important shortcut keys with exam oriented MCQs. ठीक है, आपके इसमें हम लोग MCQs डिस्कस करेंगे, साथ साथ में जितने भी इंपॉर्टेंट शॉर्टकट कीज़ हैं सारे इस वीडियो में हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। जितने शॉर्टकट कीज़ आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं वो सारे आज मैं आपको डिस्कस करवाऊंगा। ठीक है, अब सारे क्वेश्चंस इसमें रहेंगे हमारे शॉर्टकट कीज़ के। टेन क्वेश्चंस होंगे, उनके चार ऑप्शंस रहेंगे, इंटू फोर कर लो, कितने हो गए फोर्टी। फोर्टी शॉर्टकट्स तो आपके गारंटीड हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से होंगे, ये तो आपके होंगे भाई पक्के के पक्के। साथ में हम अभी स्टार्टिंग में देखेंगे पहले क्या हमारा जो कीबोर्ड होता है, तो कीबोर्ड के ऊपर किस प्रकार के जो अपने कीज़ होती हैं उन कीज़ को क्या कहा जाता है, अभी वन बाय वन हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। Then start होगा हमारा प्रॉपर लेक्चर भाई। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का लेक्चर जो बिल्कुल प्योरली बेस्ड रहेगा किस पे भाई, हमारा शॉर्टकट कीज पे। क्लियर? चलिए, आपको पता ही है कंप्यूटर में कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ये क्वेश्चंस, क्रूशियल रोल प्ले करते हैं, क्योंकि हर एक एग्जाम में, चाहे आप JKSSB का कोई एग्जाम उठा लो, चाहे आप एसएससी का कोई एग्जाम उठा लो, हर एक एग्जाम में ये क्वेश्चंस आपसे पूछे ही जाते हैं। क्लियर भाई? तो इस लेक्चर की भी पीपीटी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दिया जाएगा, वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। अगर कंप्यूटर सीरीज की आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं तो वो भी एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। क्लियर भाई? कल हम लोगों ने डिस्कस किया था about M S Word, M S Access and M S Excel. आज हम लोग शॉर्टकट कीज के बारे में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट सेशन में हम लोग एब्रीवेशंस पे सेशन करेंगे। ठीक है, पूरा का पूरा वो एब्रीवेशन पे सेशन रहेगा। तो टेलीग्राम से पीपीटी डाउनलोड ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आप लोग जो मैं ये पूरी वीडियो बनाऊंगा आधे पौने घंटे की वीडियो बन जाती है, बट वही आप अगर पीपीटी से रिवाइज करोगे तो आपकी hardly five to ten minutes लगेंगे। ठीक है, उनको रीड आउट करने में। ठीक, तो इसलिए पीपीटी आप लोगों को मस्ट है, वो ज़रूरी है भाई। चलिए पहले भाई देख लेते हैं हम लोग, ये है हमारा कीबोर्ड। आपको पता है कीबोर्ड जो होता है कंप्यूटर का, जो आपके सिस्टम में होता है, लैपटॉप में भी बना होता है, तो हर एक कीबोर्ड आपको ऐसा ही दिखेगा। ठीक है, चलिए देख लेते हैं इसमें कीज होती कौन सी है। पहले स्टार्टिंग में ही टॉप लेफ्ट में आपको मिलेगी एस्केप की, ठीक, ई एस सी जिसका होता है, ये होता है एस्केप की। इसका क्या काम है अभी हम लोग वन बाय वन डिस्कस करेंगे। Then आपको नेक्स्ट मिलेंगी एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक।
ओके, एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक ये जो कीज हैं आपकी, ये सारी कीज इनको बोलते हैं हम लोग फंक्शन कीज। क्लियर? ये कौन सी कीज होती हैं? Function keys. नेक्स्ट है आपके पास दैट इज, uh, प्रिंट स्क्रीन, मतलब आप यहाँ से स्क्रीन स्क्रीनशॉट ले सकते हो। नेक्स्ट आपके पास डिलीट की। डिलीट क्या की क्या करती है आपकी, जैसे ही आपने कोई फाइल डिलीट की तो वो आपके पास ये समझ लो कि स्टोरेज में पड़ी रहती है, किसी टाइम भी आप उसको रिस्टोर कर सकते हैं, डस्टबिन में आपके पास पड़ी रहती है। अगर आपको कोई फाइल आपके सिस्टम में से परमानेंटली डिलीट करनी है तो उसके लिए आप क्या दबाते हैं भाई, शिफ्ट प्लस डिलीट। क्लियर, याद रखना। नेक्स्ट आपके पास इंसर्ट की, उसके बाद आपके पास आती है ब्रेक की, होम वाला है ये, बैक स्पेस की है, यहाँ पे आपके पास ये बैक स्पेस की है, ठीक है। वन बाय वन सारी चीज़ों की डिटेल में डिस्कशन करेंगे, क्या होता है, किसका क्या काम है, आप उस चीज़ों की बेफिक्र रहना। नेक्स्ट आपके पास ये जो सारे के सारे लेटर होते हैं, 26 कीज जो आपको ये दिख रही हैं सेंटर में, ठीक है, ये टॉप पे आपको क्यूआरटी दिख रहा होगा, तो ये इन कीज को हम लोग बोलते हैं लेटर कीज। क्या बोलते हैं? लेटर कीज, ठीक है। और ये जो एरो बने हुए हैं अप डाउन राइट लेफ्ट, ठीक है, तो ये हैं एरो कीज, ठीक। और यहाँ पे आपको बीच में दिख रहे होंगे हैशटैग, एट द रेट, ठीक है, greater than, less than, question mark, इनको हम बोलते हैं सिंबल कीज। क्लियर? तो ये है विंडोज कीज। कंट्रोल की इंपॉर्टेंट है, अभी हम लोग इनके फंक्शंस भी देखेंगे, caps lock, tab and shift key, ठीक है। तो ये है इंपॉर्टेंट कुछ कीज जो आपको पता होना चाहिए आपके किसकी, कीबोर्ड की। क्लियर? चलो अब बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चंस पे जाने से पहले आपको फंक्शन की कीज की शॉर्टकट बता दूं मैं। ये मैंने जब लास्ट टाइम सीरीज स्टार्ट की थी कंप्यूटर की, उसमें भी ये मैंने डिस्कस आपको करवाया था, ठीक है। तो ये आपको F1 से लेके F12 तक सारे के सारे फंक्शन कीज के शॉर्टकट आपको देखने को मिलेंगे। क्लियर? एक बहुत इंपॉर्टेंट वाला होता है जो सबको पता होना चाहिए, एक है आपके पास F7, ओके, एक आता है आपके पास F, F4, ये मोस्ट कॉमनली यूज्ड होते हैं, ठीक है। तो ये याद रखना, F7, F4, F2, ठीक है, ये मोस्ट कॉमनली यूज्ड होते हैं। अब आपके पास जैसे ये है F2, ये अलाउ क्या करता है आपको सिलेक्टेड फाइल या फोल्डर जो भी आपने खोला है उसको आप रीनेम कर सकते हो, ठीक है। जो डेस्कटॉप पे आपने कोई भी किसी भी फोल्डर पे आपका अगर आपका एरर वो जस्ट जैसे ही आपने कोई फोल्डर सिलेक्ट कर रखा है तो देन आप F2 दबाओगे तो वो रीनेम हो जाएगा। क्लियर? F4 आपके पास क्या करता है, ऑल्ट F4 करोगे तो एक्टिव विंडो जो आपको सामने दिखेगी वो क्लोज हो जाएगी, ठीक है। F7 क्या करता है आपका ग्रामर और ग्रामर ग्रामर और स्पेलिंग चेक करता है माइक्रोसॉफ्ट ऐप्स में, जैसे M S Word, M S Excel, इन सभी में। तो ये F7 का काम होता है, ठीक है। अभी टेंशन नहीं लेनी है, सारे के सारे हमने अभी MCQs के थ्रू डिस्कस करने हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं विद फर्स्ट फर्स्ट क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास, Which shortcut key is used to delete a file permanently in Windows? Yes, अभी मैंने आपको बताया था आ, कौन सी शॉर्टकट की होती है हमने अगर अपने विंडोज से परमानेंटली किसी फाइल को डिलीट करना है तो डिलीट करते हैं बैक स्पेस से, एफ टू से या डिलीट या शिफ्ट एफ टू। यस बताइए। तो भाई मैंने अभी आपको बोला था डिलीट का क्या काम फंक्शन होता है, ये स्ट्रेट फॉरवर्ड मेथड होता है कि भाई लोग आप रिकवर कर सकते हो अगर आपने कुछ डिलीट किया है, आपको लगे कि हाँ यार ये मेरे को डिलीट नहीं करना चाहिए था, तो आप उसको रिकवर कर सकते हो, परमानेंटली डिलीट नहीं होता इसमें। क्लियर, यहाँ परमानेंट नहीं पूछा गया। नेक्स्ट आपके पास बैक स्पेस। बैक स्पेस क्या है? यस, बैक स्पेस भी डिलीट करता है, ठीक है, याद रखना, मगर ये कैरेक्टर डिलीट करता है, ठीक है, कोई फाइल्स वगैरह डिलीट नहीं करता बैक स्पेस। बैक स्पेस सिर्फ वो कैरेक्टर डिलीट करेगा जिसके करंट पोजीशन पे कर्सर होता है कीबोर्ड की पे, ठीक है। तो नेक्स्ट है आपके पास एफ टू। एफ टू क्या करता है भाई, मैंने आपको अभी ऊपर बताया था, किसी भी आइकॉन पे होगा अगर ये किसी भी फाइल की आइकॉन पे एफ टू की आप दबा दोगे हाईलाइट करके, तो वो क्या है, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज में उस विंडोज प्रोग्राम का रीनेम हो जाएगा उस फाइल का, ठीक है। फिर आप जो नाम रखना चाहो वो कर सकते हैं। क्लियर। तो शिफ्ट डिलीट जो है ये है हमारा आंसर भाई, ये परमानेंटली विंडोज में से डिलीट कर देता है किसी भी फाइल को, ठीक है, शिफ्ट प्लस डिलीट। क्लियर, समझ आ गई भाई ये। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यस हाँ, कुछ बच्चे बोल रहे थे सर क्वेश्चनिंग नंबर नहीं होती है। हाँ भाई सॉरी, ये मेरे एंड से थोड़ा सा है। ओके, क्वेश्चन वन है ये। चलिए मूव टू क्वेश्चन सेकंड, ठीक है। बैकग्राउंड में I know थोड़ी सी नॉइज कुछ ज़्यादा ही हो रही है यार, आधे पौने घंटे से वेट कर रहा था मैं, अभी ये चुप बैठेंगे तो मैं वीडियो बनाऊंगा, तो ये फिर से शुरू हो गए हैं, तो अब इनको थोड़ा इग्नोर करना, आप लोगों को यहाँ पे फोकस रखना है। आ जाओ भाई क्वेश्चन सेकंड पे। To delete a file permanently from a computer which key needs to be pressed along with delete key. Delete key के साथ कौन सी की शिफ्ट करते हैं? बहुत इजी क्वेश्चन हो गया भाई। क्वेश्चन सेकंड आंसर आप लोग बताओगे क्वेश्चन सेकंड का ए बी सी डी क्या होगा, ये मुझे आप लोग कमेंट करिए। अभी ऊपर ही हमने इसका डिस्कस किया था भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। Control shift and alt are, control shift and alt, ये जो सारी अभी ऊपर हमने कीज देखी थी कीबोर्ड में, ये सारी की सारी क्या है, ये आपसे पूछा गया भाई। यस, तो यहाँ आपके पास क्या है, modifier, function, alpha numeric, numeric या फिर एडजस्टमेंट। यस, तो भाई ये जो तीन कीज है ना, इनको हम लोग बोलते हैं मॉडिफायर की। क्लियर? पहला वाला हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा कंट्रोल शिफ्ट ऑल्ट, ये हमारी हैं मॉडिफायर कीज। ये जो कीज हैं ये मॉडिफाई करती हैं किसी भी एक्शन को अनदर की के साथ मिलके जब दोनों को हम लोग दबाते हैं, प्रेस करते हैं। जैसे कंट्रोल सी दबाओगे आप तो आ, क्या होता है आपके पास, कॉपी हो जाता है, कंट्रोल प्लस सी। अभी हमने देखा था shift, okay, shift plus delete हम दबाते हैं तो क्या होता है, फाइल परमानेंटली डिलीट हो जाती है। तो ये क्या है, कॉमन मॉडिफायर कीज हैं। Shift, control, alt, command, option, ये फंक्शन, ये सारी चीज़ें क्या है आपके पास, दैट is modifier. ठीक है भाई। शिफ्ट की जो है ये कीबोर्ड में कैपिटल लेटर्स और अदर अल्टरनेट अपर लेटर्स के लिए यूज की जाती है, मॉडिफाई करती है कीबोर्ड में उनको जो टाइप करते हैं ना हम लोग कैपिटल लेटर्स उसके लिए। और जो कंट्रोल और कमांड कीज हैं ये टिपिकली यूज की जाती हैं कीबोर्ड शॉर्टकट्स में, याद रखना है आपने। कंट्रोल और कमांड, ये दोनों कीज जो हैं ये आपके पास हमेशा यूज की जाती हैं कीबोर्ड शॉर्टकट्स के लिए। ठीक है, इसमें कॉम्बिनेशन के साथ साथ शॉर्टकट कीज मेन्यू कमांड से आप लोग यूज करके, जैसे आप लोग कंट्रोल एस दबा देते हो, ठीक है, कंट्रोल एंड एस की को दबाओगे तो एक्टिवेट हो जाएगा सेव कमांड। ठीक है, क्लियर। तो ये जो अपना कंट्रोल और कमांड है ये अपने क्या होते हैं भाई, कीबोर्ड शॉर्टकट्स में काम आते हैं। ठीक है, चलिए ये था हमारा भाई कौन सा थर्ड क्वेश्चन। ओके, चलिए मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन भाई। एक्सप्लेनेशन साथ में आपको दे दूंगा, पीपीटी से आप लोग उसको आराम से रीड आउट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ, question fourth, which of the following shortcut is used to insert a note in a cell in MS Excel 2021? MS Excel 2021 में अगर हमें इंसर्ट करना हो कोई नोट, ठीक है, तो वहां पे हम लोग क्या शॉर्टकट यूज करते हैं अगर आपको कोई नोट यूज, नोट ऐड करना है भाई एमएस एक्सेल में, यस, तो वो नोट आप कैसे ऐड करते हैं? Control plus shift plus M, shift F two, control F two, shift F nine. हाँ जी बताइए। देखो एक तरीका तो आपके पास सिंपल सा होता है, क्या करो आप, इंसर्ट नोट में राइट क्लिक करो, सेल जहां पे क्लिक, जहां लिखा होता है न्यू नोट, ओके, वहां से आप लोग ओपन कर लो बॉक्स और ऐड कर लो नया नोट। ठीक है, या तो आप शॉर्टकट की दबाओ। शॉर्टकट की आपके पास क्या होता है, शिफ्ट प्लस एफ टू।
ओके, ये होती है आपके पास शॉर्टकट की, जिससे आप लोग क्या करते हो, नया नोट ऐड कर सकते हो। ठीक है, और आपके पास अगर शीट में चेंजेस करनी हो तो आप लोग इंसर्ट करते हो नोट रिगार्डिंग जो भी चेंज करनी हो आपने उस नोट में। क्लियर? तो एम एस एक्सेल में अगर आपको नोट इंसर्ट करना है तो आप लोग शॉर्टकट की यूज करते हो शिफ्ट एफ टू। क्लियर भाई लोग? ठीक है, चलो ये था हमारा question fourth, shift F two. Yes, question five पे आ जाओ भाई। Which function key is used for opening help? Opening help के लिए आप कौन सी फंक्शन की यूज करते हो? यस बताओ भाई, अभी हम लोगों ने ऊपर देखे थे। तो एफ वन जो होता है, ठीक है, एफ वन ये हमारा हेल्प ओपन कर देता है, हेल्प ये फंक्शन की होती है हमारी एफ वन। ठीक है, समझ आई भाई? तो ये था हमारा एफ वन। अब मैंने आपको क्या बोला था, वन बाई वन हम सारे देखेंगे। एफ टू किसके लिए होता है, मैंने आपको ऊपर बताया था भाई, क्या करता है ये, रीनेम करता है। ओके, ये रीनेम करता है। एफ थ्री क्या करता है, ये सर्च करने में मदद करता है आपको। क्लियर भाई, सर्च करने में मदद करता है। क्या सर्च करने में, फाइल या कोई फोल्डर। ओके, देन आपके पास एफ फोर आता है। ये एफ फोर मैंने आपको वहां पर बताया था, ठीक है। एफ फोर क्या करता है, ये ऑल्ट एफ फोर आप जब दबाओगे तो उसमें क्या है, एक्टिव विंडो जो होती है कोई भी आपकी वहां पे एक्टिव विंडो, तो वो क्या होती है आपकी, क्लोज हो जाती है। क्लियर, एफ फोर का काम होता है। और एफ वन क्या करता है, मैंने अभी बताया, ये हेल्प ओपन कर देता है। क्लियर, ये फंक्शन की थी। और आपके पास एफ फाइव है, ठीक है। एफ फाइव का क्या काम होता है भाई, ये रिफ्रेश करता है। ओके, रिफ्रेश करता है या फिर आप बोल सकते हो रीलोड करता है करंट पेज को। ओके, रीलोड, रिफ्रेश या फिर रीलोड आप इसको बोल सकते हो। और एफ सिक्स नेक्स्ट है आपके पास एफ सिक्स फंक्शन की। एफ सिक्स फंक्शन की आपके पास क्या काम करती है भाई, ये जो कर्सर होता है वो एड्रेस बार से मोस्ट वेब ब्राउजर की तरफ ले जाता है, मूव करता है किसको, कर्सर को। क्लियर, नेक्स्ट आपके पास आता है एफ सेवन। ठीक है, एफ सेवन मैंने आपको बताया था ये ग्रामर और स्पेलिंग चेक करता है। ठीक है, ग्रामर प्लस स्पेलिंग। ठीक है, नेक्स्ट आपके पास आ जाता है एफ एट। एफ एट का क्या काम होता है भाई, एफ एट जो है ये एक्सेस मिलती है किसमें, इसको बूट मेन्यू में विंडोज की। ठीक है, जो बूट मेन्यू होता है विंडोज की तो उसमें एक्सेस मिलती है आ, किस किस की के शॉर्टकट की के थ्रू, एफ एट के through. F nine, F nine आपका एम एस वर्ड में डॉक्यूमेंट को रिफ्रेश करता है।
ठीक है, एम एस वर्ड में डॉक्यूमेंट को रिफ्रेश करता है ये। तो ये कौन करता है भाई आपके पास? एफ नाइन। उसके बाद एफ टेन है, ये एक्टिवेट करता है मेन्यू मेन्यू बार किसका? एप्लीकेशन का, एफ टेन। ठीक है भाई, याद रहेंगी ये, क्लियर। अब एफ इलेवन और एफ ट्वेल्व है आपके पास। एफ इलेवन जो है ये इंटर और एग्जिट करता है किसको? फुल स्क्रीन को वेब ब्राउजर के। किसी भी वेब ब्राउजर के जब आपने इंटर करना हो, फुल स्क्रीन करनी हो या फिर फुल स्क्रीन को एग्जिट करना हो, तो ये आप एफ इलेवन से करते हैं भाई। ठीक है, नेक्स्ट आपके पास आता है एफ ट्वेल्व, ये आपका डायलॉग बॉक्स जो एम एस वर्ड का होता है उसको ओपन करता है। क्लियर, एफ ट्वेल्व। ये सारी कीज थी हमारे पास, कौन सी फंक्शन कीज एफ वन से लेके भाई एफ ट्वेल्व तक, सारी की सारी क्लियर होनी चाहिए भाई ये सारे। ठीक है आपको, चलो चलते हैं हमारे सिक्स क्वेश्चन की तरफ। हाँ, ये पीपीटी में मैं दे भी दूंगा, तो आप लोग ये स्टार्टिंग में मैंने आपको जो डाली हुई है वहां पे आप लोगों ने वो भी कर लेना है अच्छे से। क्लियर, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन सिक्स्थ। चलो, which of the following shortcut keys is used to end a PowerPoint presentation? Yes, PowerPoint presentation जो होती है वो कौन सी शॉर्टकट की से एंड होती है? कॉमा, हाइफन, एस्केप या टैब? पहली चीज देखो, इन्होंने पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन की बात की है, तो ये पावर प्रेजेंटेशन, ये एक प्रेजेंटेशन प्रोग्राम है। ठीक है, क्या है ये? प्रेजेंटेशन प्रोग्राम। ओके, और इसको क्रिएट किसने किया है ये भी आपको पता होनी चाहिए भाई। Created by Robert Gaskin, okay, Robert Gaskins and Dennis Austin, Dennis Austin. Clear, ये नाम आपने याद रखने हैं। ठीक है भाई, ये सॉफ्टवेयर कंपनी है, किसने लॉन्च किया था? Forethought incorporation. Okay, Forethought incorporation, ये आपने याद रखना है। और ये फर्स्ट टाइम कब रिलीज हुआ था भाई? अप्रैल बीस नाइनटीन एटी सेवन। ठीक है, स्टार्टिंग में इनिशियली इसको Macintosh system operating system based computers only में ही यूज होता था। ठीक है, मैकिंटॉश सिस्टम ऑपरेटिंग सिस्टम जो है उस पे बेस्ड ही कंप्यूटर सिस्टम पे थे, उन्हीं पे ये चलता था। आजकल तो हर एक सिस्टम में ये एसेंशियल पार्ट होता है। तो ये जो आपका पावर पॉइंट है भाई, ये आ, किससे होता है आपका? That is एस्केप से। क्लियर? एस्केप जो होता है आपके पास, इससे ये एंड हो जाती है आपकी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन। क्लियर भाई? अब कुछ पावर पॉइंट की इंपॉर्टेंट शॉर्टकट कीज हैं जो आपको पता ही होना, पता होने चाहिए। ठीक है, पावर पॉइंट के बारे में ये सब लिख लिया, ये लिख लिया करो, ठीक है, साथ साथ में। क्वेश्चन सिक्स है, ठीक भाई, ओके। हाँ, अब शॉर्टकट कीज हैं जो आपके पावर पॉइंट से रिलेटेड हैं, जो आपको पता होनी चाहिए। पहली है आपके पास कंट्रोल एन, ठीक है, नेक्स्ट आपके पास कंट्रोल ओ, सब बताऊंगा, थोड़ा सा सब्र रख लो भाई। देन आपके पास आती है कंट्रोल एस, ओके, देन आपके पास आता है ऑल्ट प्लस एफ टू, या फिर हाँ, आप इसको एफ ट्वेल्व कर लो, और ठीक है, एंड देन आपके पास और कौन सी है भाई, हाँ, कंट्रोल प्लस क्यू, ठीक है, एंड देन आपके पास आता है control plus Z, control plus Y, control plus F two, ये ऑल्ट प्लस एफ टू था, ठीक है। अब आ जाओ भाई कौन सा क्या है। कंट्रोल एन आप जब की शॉर्टकट की आपको यूज करनी है तो उस टाइम पे आपको क्या होगा, न्यू प्रेजेंटेशन क्रिएट हो जाएगी, न्यू पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन आप क्रिएट करोगे जब, ठीक है, new power point document create हो जाता है। कंट्रोल ओ, कंट्रोल ओ से क्या होता है, एग्जिस्टेंट प्रेजेंटेशन डॉक्यूमेंट जो है वो ओपन हो जाती है। क्या ओपन होती है यहाँ पे, एग्जिस्टिंग प्रेजेंटेशन। ओके भाई, ये सब चीज़ें आपके दिमाग में बैठनी चाहिए, फिट होनी चाहिए। कंट्रोल एस से ये प्रेजेंटेशन जो है, ओके, ये सेव हो जाती है कंट्रोल एस से, ठीक। अब ऑल्ट एफ टू या एफ ट्वेल्व ये क्या करती है, ओपन करती है सेव को एज अ डायलॉग बॉक्स में, ठीक है, dialog box, open the save as dialog box. Clear. Next है कंट्रोल क्यू। कंट्रोल क्या करती है, सेव करती है एंड क्लोज सेव। ऊपर हमने अभी एक चीज और देखी थी, प्रेजेंटेशन को कंट्रोल एस भी सेव करता है, control Q save plus close presentation, close भी करता है ये प्रेजेंटेशन को। ओके भाई, नेक्स्ट आपके पास कंट्रोल जेड, ये अनडू है, इससे आप अनडू करते हो कोई भी एक्शन को, ठीक है। कंट्रोल वाई, इससे आप रीडू करते हो, ठीक है, एक्शन अनडू, एक्शन रीडू।
ठीक है, नेक्स्ट आपके पास कंट्रोल प्लस एफ टू, ये आपको print, okay, preview, preview view देता है, प्रिंट प्रीव्यू व्यू। क्लियर भाई, ये हैं कुछ आपकी shortcut keys related to PowerPoint presentation. ठीक है, पावर पॉइंट शॉर्टकट कीज थी जो ये सारी इंपॉर्टेंट हैं जो आपको पता होनी चाहिए भाई। क्लियर, ये था हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन। चलिए चलते हैं अब हमारे सेवन्थ क्वेश्चन की ओर भाई। Question seventh, yes, seventh question क्या कर रहे हैं, which of the following is the shortcut key to open a new blank document in M S Word. M S Word में नया ब्लैंक डॉक्यूमेंट खोलना हो तो आप क्या शॉर्टकट की यूज करते हो? Control B, control N, control D, control M. Yes, क्या यूज करते हैं आप जब आपको ब्लैंक डॉक्यूमेंट एम एस वर्ड में खोलना हो भाई? हाँ जी बताइए। देखो पहली चीज कंट्रोल बी क्या चीज है, तो इससे क्या होता है, कंट्रोल बी से जितने भी हाईलाइटेड सिलेक्शन होती है वो बोल्ड हो जाती है। ठीक है, हाईलाइटेड जो भी अपनी सिलेक्शन की होती है वो सारी की सारी क्या होती है, बोल्ड हो जाती है कंट्रोल बी से। अब कंट्रोल डी है, कंट्रोल डी से आप क्या करते हो भाई, फॉन्ट चेंज, इससे आप फॉन्ट चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट के आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं बहुत सारे। ओके, कंट्रोल एन है, कंट्रोल एन से क्या होगा, न्यू ब्लैंक डॉक्यूमेंट खुल जाएगा, तो ये हमारा आंसर है। क्लियर, सेकंड हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, अब हमें लास्ट में दिया है कंट्रोल एम। अब कंट्रोल एम का क्या काम है भाई, ये इंडेंट करती है पैराग्राफ्स को, इंडेंट द पैराग्राफ। ठीक है भाई, तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा इसमें, दैट इज ऑप्शन सेकंड वाला, कंट्रोल प्लस एन, ये न्यू ब्लैंक क्या खोल देती है हमारे पास डॉक्यूमेंट, कहाँ पे, एम एस वर्ड में। ठीक है भाई, अब एम एस वर्ड या फिर बेसिक कंप्यूटर शॉर्टकट कीज हैं कुछ जो आपको पता होनी चाहिए भाई। ठीक है, कौन कौन सी हैं वो, चलो आओ देखते हैं वन बाई वन करके। कंट्रोल एम हमने देख लिया, कंट्रोल बी देख लिया, कंट्रोल डी देख लिया। नेक्स्ट आपके पास आएगी ऑल्ट प्लस एफ। ठीक है, ऑल्ट एफ जो है ये फाइल मेन्यू ऑप्शन खोल देता है करंट प्रोग्राम में। ठीक है, करंट प्रोग्राम में आपको फाइल मेन्यू। ओके, नेक्स्ट आपके पास आता है ऑल्ट प्लस ई। ऑल्ट एफ देख लिया, ऑल्ट ई आता है। ऑल्ट ई में क्या है, ये एडिट ऑप्शंस खोल देता है आपके पास।
एडिट ऑप्शन, जो भी आपका करंट प्रोग्राम खुला होगा। ठीक है भाई, क्लियर। नेक्स्ट आपके पास आ जाएगा एफ वन, ये यूनिवर्सल हेल्प आपको पता ही है। एनी सॉर्ट ऑफ, अ, प्रोग्राम हो, कोई भी प्रोग्राम हो, एफ वन दबाओगे आप तो आपके पास क्या है, यूनिवर्सल हेल्प खुल के आ जाती है। नेक्स्ट आपके पास आ जाएगा control A, control A, control A क्या है, जितनी भी, अ, टेक्स्ट होगी ऑल टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लेता है ये। क्लियर है भाई। नेक्स्ट आपके पास आता है कंट्रोल एक्स, ये कट करता है सिलेक्टेड आइटम को, ये आपको पता ही है, control X cut, okay. Then आपके पास कंट्रोल, अ, एक्स हो गया, कंट्रोल डिलीट हो गया, ठीक है, ये भी कट करता है सिलेक्टेड आइटम्स को। कंट्रोल सी कॉपी करता है, ये सबको पता ही है भाई, ठीक है। कंट्रोल वी ये पेस्ट करता है, ठीक है। अ, और आपके पास हाँ ये इंपॉर्टेंट वाले थे कुछ, अ, बाकी तो कुछ भाई और, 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 और ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट है, अ, मतलब इतना इनफ है आपके लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन एट्थ पे आ जाओ भाई। एट्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है हमें, what is the function की control plus O, control O जब आप दब-, दबाओगे तो क्या होता है उस टाइम पे, अ, टॉगल इटैलिक सिलेक्शन हो जाएगी इसकी, ओके। टॉगल करंट कॉलम पे जाओगे आप, हाइड सिलेक्टेड कॉलम पे जाओगे या हाइड सिलेक्टेड रो पे जाओगे। यस, जब कंट्रोल ओ फंक्शन की आप प्रेस करते हो तो उस टाइम पे क्या होता है, हाँ जी बताओ भाई, बताओ जल्दी जल्दी जल्दी, इतना टाइम नहीं है ना। तो भाई कंट्रोल ओ जब आप दब-, दबाते हो तो वो क्या करता है, हाइड करता है सिलेक्टेड कॉलम्स को। क्या करता है, सिलेक्टेड कॉलम्स को हाइड करता है। अगर आप सिलेक्टेड रो को, ठीक है, हाइड करना हो आपको सिलेक्टेड रो को, तो आप दबाते हो कंट्रोल प्लस नाइन। क्लियर, याद रखना है आपने। कंट्रोल नाइन से क्या होता है भाई, आपकी, अ, सिलेक्टेड रोज जो हैं वो हाइड हो जाती हैं, ठीक है। और आपको, अ, हाइड करना हो किसको, कॉलम्स को, तो हम क्या कंट्रोल ओ दबाते हैं, कंट्रोल जीरो दबाते हैं, ठीक है, it's, uh, zero, okay, control zero दबाते हैं तो उससे क्या होता है, हाइड हो जाती हैं कॉलम्स, ठीक है। अब आपको, अ, कॉलम्स अनहाइड करनी है, ठीक है, ये हाइड का बताया। अगर आपको अनहाइड करनी हो कॉलम्स, अनहाइड कॉलम्स, तो अनहाइड कॉलम्स के लिए आपने दबाना होता है कंट्रोल प्लस शिफ्ट, ठीक है, control, control plus shift plus, अ, ब्रैकेट ओपन, तो इससे क्या होता है आपकी अनहाइड हो जाती हैं रोज। क्लियर, याद रखना ये कंट्रोल, ये रोज ब्रैकेट ओपन करोगे तो rows plus control plus shift okay plus bracket close, इससे आपकी कॉलम्स को अनहाइड हो जाता है। ये है जो इससे आपकी रोज अनहाइड होती हैं। रोज अनहाइड करनी है, control shift plus bracket open, control shift plus bracket close, तो इससे कॉलम्स अनहाइड होगी। क्लियर, हाइड करना हो तो कंट्रोल नाइन से रोज प्लस कंट्रोल जीरो से कॉलम। क्लियर, ठीक है भाई, समझ आ गई ये सारी की सारी। चलिए अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये था एट्थ क्वेश्चन। क्लियर, चलो आ जाओ भाई अब नाइन्थ क्वेश्चन पे। नाइन्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई, देखिए F seven key is commonly used in Microsoft programs such as Microsoft Word, Outlook etcetera. For F seven किसके लिए यूज होती है? Renaming files, folders, checking spelling, grammar, searching help, opening help, searching content in various apps. Yes, rename आप किससे करते हो भाई? हाँ जी, तो ये क्या है हमारे पास एफ टू, तो एफ सेवन का पूछा है। ओपन हेल्प किससे होती है आपके पास? एफ वन, ठीक है। तो आपके पास चेकिंग स्पेलिंग एंड ग्रामर ये आप करते हो भाई किससे? एफ सेवन से। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कौन सा भाई? सेकंड वन, ठीक है। तो चेकिंग स्पेलिंग एंड ग्रामर, ठीक है, ठीक भाई, एफ सेवन। अब एफ सेवन की जो है इसको आप लोग अगर यूज करोगे कंबाइन करके तो आपकी क्या-क्या, अ, ये मदद करेगा, और भाई ज़रा देखते हैं। देखो, अ, जो माइक्रोसॉफ्ट प्रोग्राम है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, आउटलुक, उसमें चेकिंग स्पेलिंग और ग्रामर किससे होता है? एफ सेवन से, अभी हमने देख लिया। एफ सेवन के और क्या यूजेस हैं? एफ सेवन के साथ अगर आप लगाओगे शिफ्ट, क्या लगाओगे? शिफ्ट, तो उससे क्या होता है ये शिफ्ट प्लस एफ सेवन से choose the, thesaurus command, thesaurus command को आप चूज करोगे, प्लस एफ सेवन के साथ कंट्रोल लगेगा, कंट्रोल प्लस एफ सेवन से क्या होगा, ये मूव कमांड सेलेक्ट हो जाएगी। Clear, move command, control F seven से मूव कमांड, ओके। प्लस अब अगर ऑल्ट एफ सेवन हो जाएगा तो ऑल्ट प्लस एफ सेवन, इससे क्या होगा भाई, ऑल्ट एफ सेवन से आप न-, अ, next missing spelling, okay, next missing, अ, spelling या फिर ग्रामर, ग्रामेटिकल एरर जो होता है वो आपको पता चल जाएगा।
ठीक है, ऑल्ट एफ सेवन से। ठीक है भाई, ये कुछ एफ सेवन के ऑल्टरनेटिव यूजेस थे जो आपको पता होनी चाहिए। अभी हमने क्या देखा भाई, रीनेमिंग ऑफ फाइल्स फोल्डर कौन करता है, एफ टू करता है। ओपनिंग हेल्प विंडोज की प्लस एफ वन जो हो तो ये क्या करता है, ओपनिंग हेल्प खुल जाती है। सर्च करना हो कंटेंट को हमें क्या वेरियस ऐप्स पे, तो वो किससे करते हैं हम, विंडोज की, ओके, विंडोज की प्लस क्यू की, इससे हम क्या करते हैं भाई, वेरियस ऐप्स पे कंटेंट को सर्च कर सकते हैं। क्लियर, ये था हमारा नाइन्थ क्वेश्चन। चलिए बढ़ते हैं आगे हम लोग हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर भाई। चलिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई, देखिए, what is the standard Windows keyboard shortcut key combination for redo. Redo के लिए स्टैंडर्ड की कॉम्बिनेशन क्या है आपके पास, ये आपसे पूछा गया भाई। Yes, control Y, control minus, control shift A, control Z. Yes भाई लोग बताओ, लास्ट क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोग दो। अनडू जेड से होता है भाई, ओके, कंट्रोल जेड दबाओगे तो वो अनडू कर देता है, ठीक है। कंट्रोल माइनस दबाओगे तो ये क्या करता है आपके पास, कंट्रोल प्लस माइनस दबाओगे तो ये आपको जूम आउट कर देता है, ठीक है, जूम आउट कर देता है। Next control shift plus A, ये आपको क्या फाइंड करके देता है, फाइंड एक्शन, ओके। नेक्स्ट है हमारे पास कंट्रोल वाई, ये हमें रीडू, ओके, रीडू की की कॉम्बिनेशन होती है अपने पास कंट्रोल प्लस वाई, ठीक है भाई। तो ये था हमारा आज का छोटा सा प्यारा सा सेशन। I hope so आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। तो मेरे अकॉर्डिंग जो भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट शॉर्टकट कीज थी वो मैंने इसमें डाल दी हैं। नेक्स्ट आपकी एब्रीवेशन पे रहेंगी, उसके बाद एक सेशन में और लाऊंगा जिसमें आपके, अ, और फर्दर शॉर्टकट कीज जो थोड़ी बहुत बच गई होंगी तो वो भी वहाँ पे मैं आपको करवा दूंगा, ठीक है भाई। तो इतना I hope so आपको समझ आई होगी, पसंद आई होगा ये लेक्चर। अगर वीडियो पसंद आई हो तो भाई लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। नेक्स्ट सेशन आपको मैं बता दूं हमारा जीके पोर्शन का रहेगा, जिसमें हम लोग क्या करेंगे, हमारा ड्रेनेज सिस्टम, ओके, वो देखना नहीं भूलना भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट, अ, सेशन रहने वाला है, जिसमें हम लोग ड्रेनेज सिस्टम में हमारी इंडियन जियोग्राफी का, ठीक है, इंडियन जियोग्राफी की जितने भी, अ, रिवर्स हैं इंडिया की, ठीक है, रिवर्स इन इंडिया, सारी की सारी विद ट्रिक हम लोग लर्न करेंगे।
क्लियर भाई? जितनी भी हैं आपकी, चाहे वो हिमालयन रिवर्स हो या पेनिनसुलर रिवर्स हो, ईस्ट फ्लोइंग हो, वेस्ट फ्लोइंग हो, गंगा है उसकी ट्रिब्यूटरीज हैं, इंडस है उसकी ट्रिब्यूटरीज, ब्रह्मपुत्रा उसकी tributaries, plus east flowing west flowing उनकी ट्रिब्यूटरीज, सारी चीज़ें हम लोग in detail in depth discuss करने वाले हैं। तो GK with reference to J and K का नाम होगा वीडियो का, सेट फोर है ये, ठीक है, सेट फोर होगा। तो ये सारे लोग देख लेना क्योंकि हर एक एग्जाम में ये वाला पोर्शन आता ही आता है। ठीक है भाई, चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। पढ़ते रहो, खुश रहो, God bless you, keep learning, keep sharing.